Friends, welcome to EDU VECTOR. तो हमने कल स्टार्ट किया था CRASH COURSE 12th class का CBSE 2021 का, जिसमें हमने कल हमारा डे वन कंप्लीट हो चुका था। उसमें हमने चैप्टर फर्स्ट स्टार्ट किया था क्लास ट्वेल्थ का फिजिक्स का, ELECTRIC CHARGES AND FIELDS। ठीक है, तो ये CRASH COURSE, जैसे कि हमने आपको कल भी बताया था कि ये CRASH COURSE सिर्फ इसलिए है, इसका मेन मोटिव ये है कि आपको एक रैपिड रिवीजन मिल सके और जो भी आपकी क्वेरीज हैं या जो भी आपने सब कुछ पढ़ा है, एक आप शॉर्ट फॉर्म में आप इसे कंप्लीट करने की कोशिश कर सकें। ठीक है, आपको फुल पूरा एनसीईआरटी पढ़ाया जाएगा और एनसीईआरटी इस तरीके से पढ़ाई जाएगी कि आपकी एनसीईआरटी आपके फिंगर टिप्स पे होंगी। ठीक है, full syllabus according to reduce syllabus सारा पढ़ाया जाना है। कल हमने डे वन में हमने कल क्या पढ़ा था, ELECTRIC CHARGES के बारे में क्या होते हैं, ELECTRIC CHARGES किस तरीके से वर्क करते हैं, और हमने पढ़ा था इंडक्शन पढ़ा था ELECTRIC CHARGES का कि चार्जिंग इंडक्शन के थ्रू कैसे होती है। हमने कूलम्ब्स लॉ पढ़ा था और आई थिंक हमने लास्ट टॉपिक जो हमने एंड किया था वो था हमारा सुपरपोजिशन। ठीक है, तो आज हम इसके आगे का नेक्स्ट करेंगे। तो let us introduce myself, myself Manisha Sharma, और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपनी फ्रेंड्स जो भी हैं उनको भी शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इसे वीडियो को देख सके बच्चे और अपना रिवीजन एक तरीके से कंफर्म एक तरीके से बहुत अच्छा कर सकें। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक जो स्टार्ट होगा वो होगा इलेक्ट्रिक फील्ड से। ठीक है, तो आज हम स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड से। इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है? सबसे पहली बात तो हमने जब लास्ट कल फोर्स पढ़ा था तो फोर्स में हमारा कूलम्ब्स लॉ का फॉर्मूला आया था one upon four pi epsilon naught Q one Q two over R square. ठीक है, ये होते हैं हमारा क्या फोर्स का फॉर्मूला, ये हमने लास्ट कल कंप्लीट किया था। अब एक्चुअल में इलेक्ट्रिक फील्ड को हम क्या कहते हैं कि अगर कोई फोर्स, मानो ये कोई पॉइंट चार्ज है हमारे पास, अगर कोई फोर्स इस पर एक तरीके से ये ऐसे ही चार्ज क्या है रखा हुआ है, ठीक है, ये हमारे पास चार्ज एज इट इज एक स्टैटिक उसमें है, ऐसे ही रखा हुआ है, और अगर हम इस पर कोई भी फोर्स एक्सपीरियंस कराते हैं किसी दूसरे चार्ज से, ये क्या है, इसे हमने चेंज नहीं किया, ये अपनी जगह पे क्या है, बिल्कुल स्टेबल है। ठीक है, और हम एक दूसरे चार्ज से आकर इस पे कोई फोर्स एग्जर्ट कराएँगे, जो हमने कूलम्ब्स लॉ में देखा था दोनों एक दूसरे पे अपनी फोर्स लगा रहे थे, तो इसे हमने एक स्टेबल कंडीशन में रखना है और इस वाले चार्ज से जब हम इस पे एक फोर्स एक्सपीरियंस कराते हैं, इस चार्ज को बिना डिस्टर्ब कराए हुए, ठीक है, ये जो सोर्स चार्ज है इसे बिना डिस्टर्ब कराए हुए तो हम फोर्स एक्सपीरियंस कराते हैं, तो इसके यहाँ पर चारों तरफ क्या हो जाती है, एक फील्ड जनरेट हो जाती है। ठीक है, और इसी फील्ड को हम क्या बोलते हैं, इसी फील्ड को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं। क्लियर है इतनी बात? आगे आपको समझ में? तो electric field is defined as the force experienced by unit positive charge, जितनी इसने फोर्स एक्सपीरियंस की होगी placed at that point without disturbing the position of source charge. बिना इसकी पोजीशन को डिस्टर्ब किए हुए हम इस पर एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज पर जो एक फोर्स एक्सपीरियंस कराते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं। क्लियर है इतनी बात? आगे आपको समझ में? ठीक है, एक स्टेशनरी बॉडी रखनी है हमें मतलब वहां पर, ठीक है, इसी को हम electric field, electric field intensity इसी को बोलते हैं। अब एक बात बताओ आप, अगर हम इसे इस तरीके से हम कह सकते हैं, अगर हम इसी को हम कराएं कि पॉइंट चार्ज के साथ, अब इलेक्ट्रिक फील्ड आपने पढ़ ली, इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब क्या हुआ कि जो हमारी इलेक्ट्रिक फील्ड है उसे हम डिनोट करते हैं ई से। ये वो फोर्स होती है जो कि किस पे लगाई जाती है, एक यूनिट, एक चार्ज पर लगाई जाती है, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज के थ्रू जो लगती है उसे हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है? रेशियो होती है फोर्स और किसका, जो हमारे पास चार्ज है उसका। क्लियर है इतनी बात? इतनी बात आगे समझ में? मान के चलो यहाँ पर जो क्यू नॉट है, वेयर क्यू नॉट क्या हुआ हमारे पास, टेस्ट चार्ज है एक। क्यू नॉट क्या है यहाँ पर, यहाँ पर क्यू नॉट टेस्ट चार्ज है जो कि एक्सपीरियंस कर रहा है फोर्स एफ। क्या एक्सपीरियंस कर रहा है? फोर्स एफ कर रहा है किसी भी पॉइंट पर। क्लियर है? तो इलेक्ट्रिक फील्ड उस पॉइंट पर ये होगी E is equals to F upon Q naught. बहुत ध्यान से, बहुत याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे जितना भी मैं, आज हमारा टॉपिक ही इलेक्ट्रिक फील्ड है, जितना भी आगे के आज सारे कंसेप्ट्स होंगे वो सब इसी फॉर्मूले पे बेस्ड होंगे। ठीक है, तो हम यहाँ से F को भी, जो भी आपको निकालना है फिर आप निकाल सकते हैं, क्यू नॉट ई भी कह सकते हैं F को। ठीक है, ये तो हमारे डिनोशन है कि अगर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड पता है और तो हम यहाँ से F निकाल सकते हैं। ठीक है, आगे इतनी बात समझ में। अब इसीलिए अब हम करते हैं इसके यूनिट की बात। तो इसकी यूनिट हो जाएगी, अब इसकी यूनिट क्या होगी? अब इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट निकालने के लिए सबसे पहले आप बताओ कि फोर्स की यूनिट क्या होती है? न्यूटन। चार्ज की यूनिट क्या होती है? कूलाम। तो बस इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट कितना हो जाएगी? न्यूटन पर कूलाम। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी ध्यान रखना है। ठीक है, इस CRASH COURSE में मीन्स टू से कि यही बात है कि आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए जाएंगे, ऐसा नहीं है कि कुछ एक्स्ट्रा बताया जाना है। और जो भी हमारा सिलेबस रिड्यूस्ड हुआ है उसके अकॉर्डिंग पढ़ना है। तो लिमिटेड पढ़ो, स्मार्ट स्टडी करो, तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स इसके होंगे। क्लियर इतनी बात? तो सिर्फ आपको जहाँ इंपॉर्टेंट है कि जो चीज़ आनी ही आनी है, चांसेस ज़्यादा होते हैं, उस पर आप ज़्यादा ध्यान देंगे तो शायद क्लियर चीज़ आप हर चीज़ को क्लियर कर पाएंगे। ठीक है, अब इसकी यूनिट क्या होगी? न्यूटन पर कूलाम्ब। ठीक है, अगर आपको किसी भी चीज़ की यूनिट ना आए तो बहुत अच्छा ऑप्शन होता है कि आप इस तरीके से यूनिट निकाल लें अगर उसका आपको फॉर्मूला पता है तो। ठीक है, ऐसी अगर मैं इसकी डायमेंशन की बात करूं तो, अ, फोर्स की डायमेंशन होती है M L T minus two और चार्ज की कितनी होती है? A T.
तो अगर हम ऐसे बोलेंगे तो ये हो जाएगी M L T minus three और ए माइनस वन, तो ये इसकी डायमेंशन हो जाएगी। अगर आएगी तो लिख देना, नहीं आएगी तो मत रहने देना, ठीक है, इतना कुछ नहीं है, लेकिन इसकी यूनिट इंपॉर्टेंट है। अब हम अपने नेक्स्ट, जो इसके बाद हमने क्या किया, हमने E is equals to F upon Q naught formula निकाल लिया। तो अब हम इसे थोड़ा सा टेस्ट करके देखते हैं कि वो किस तरीके से बोल रहा है, ठीक है। चलो इसको टेस्ट करते हैं। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास कोई भी चार्ज क्यू था और ये हमारे पास है क्यू नॉट, मतलब कि जो ये चार्ज है इसे हमने टेस्ट चार्ज मान लिया। क्या माना है, ये टेस्ट चार्ज हमें इस पे फोर्स एक्सपीरियंस करानी है। किसके थ्रू करानी है, इस वाले चार्ज के थ्रू करानी है। तो इसे हमने मेन मेन चार्ज या फिर हम कह सकते हैं सोर्स चार्ज मान लिया। क्लियर इतनी बात। ये एक ओ पॉइंट है और मानो ये एक पी पॉइंट या ए पॉइंट कुछ भी है, इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, आर है, ठीक है, आर हो गई। अब ये चार्ज इस टेस्ट चार्ज पे क्या करेगा, फोर्स एक्सपीरियंस करेगा। अब ये चार्ज इस टेस्ट चार्ज पे क्या करेगा, फोर्स एक्सपीरियंस करेगा ऐसे एफ, ठीक है। और जैसे ही ये फोर्स एक्सपीरियंस करेगा एफ, तो फोर्स इस साइड हो जाएगी, राइट साइड हो जाएगी फोर्स, ठीक है। तो इसी बात से तो क्या हो जाएगा, हमें पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का हमारा फॉर्मूला, अब हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालेंगे कि पी पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होगी। Electric field at point P. अब आगे आपको समझ में जो यहाँ बताया गया था वो चीज़ यहाँ पर हो गई है कि एक सोर्स चार्ज लिया, एक टेस्ट चार्ज लिया, इसे हमें बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करना है। इसके थ्रू इस वाले चार्ज पे हमें फोर्स एक्सपीरियंस करानी है जिसकी डिस्टेंस are थी। हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है एट पॉइंट पी। अब हम कैसे निकालेंगे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होता है एफ अपॉन क्यू नॉट। ये फॉर्मूला हमने आपको बताया था और ये है मेरे पास इक्वेशन वन। अब एक बात बताओ, हमने जो according to Coulomb's law, according to Coulomb's law we know that, हमें क्या पता है कुलाम्स लॉ से, हमें ये पता है कि जो एफ होता है वो होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two over R square, ये बात पता है हमें। लेकिन यहाँ पर क्यू वन क्यू टू की जगह क्या दिया हुआ है, एक चार्ज क्यू और एक चार्ज क्यू नॉट. तो हम इसे इसी तरीके से लिखेंगे, हो जाएगा Q into Q naught. Clear हुई इतनी बात। अब इसमें जो वैल्यू है हमारे पास फोर्स की एफ की, इसे हम उठाकर रख देंगे इस वाले इक्वेशन में। चलो भाई जाओ, और जाने के बाद देखते हैं क्या होगा। ये एफ हमने इसमें रखा, अपॉन क्यू नॉट आ गया I think ऐसे, ठीक है। और जब ये क्यू नॉट आया तो इसने कहा ठीक है भाई अब मैं आ गया हूँ, तो थोड़ी सी यहाँ पर हमने लगा दी, थोड़ा सा काट दिया इन लोगों को, दोनों को, क्योंकि क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल हो गया। तो ये मेरे पास जो फाइनल इक्वेशन रह गई वो ये हुई one upon four pi epsilon naught Q upon R square is equals to electric field. तो ये होती है electric field due to a point charge.
Due to a point charge. Point charge की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो ये है, जो भी एक्सपीरियंस की जाती है, मींस टू से जो हमारा एफ अपॉन क्यू नॉट था, बस सीधा सीधा कुछ नहीं किया, एफ की वैल्यू पुट कर दी अकॉर्डिंग टू कूलम्ब्स लॉ और हमने इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ से निकाल ली। आगे आपको इतनी बात समझ में, आई होप आपको अच्छे से आ ही गई होगी, बिकॉज इतना कुछ इसमें है नहीं और रिविजन करना है तो रिविजन में और इतना ज़्यादा डीप अगर हम जाएंगे तो एक दिन में कुछ भी नहीं हो पाएगा, एक टॉपिक भी कंप्लीट नहीं होगा। ये टाइम ही क्योंकि रिविजन का बचा है। अब अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रिक डायपोल की। अब हम नेक्स्ट, अब एक नॉर्मल सी बात है इलेक्ट्रिक डायपोल। आपको डायपोल का मतलब तो समझ में आ रहा होगा कि व्हाट इज डायपोल। जिसके दो पोल हों उसे हम कहते हैं डायपोल, मतलब एक पेयर में कोई चीज। इसका क्या मतलब हुआ, पेयर में, ठीक है। तो पेयर का मतलब ये हुआ कि a pair of equal and opposite charges separated by a small distance. एक पेयर है इक्वल और अपोजिट चार्जेस का, मतलब कि इक्वल होने चाहिए दोनों चार्ज और अपोजिट होने चाहिए। अपोजिट का मीन्स सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस इन देयर चार्ज, ठीक है, पॉजिटिव और नेगेटिव, आइदर मतलब एक पॉजिटिव होना है एक नेगेटिव होना है, तो उन दोनों का पोल, उन दोनों का सॉरी उन दोनों का पेयर, एक पॉजिटिव इक्वल और अपोजिट चार्ज का, अगर मानो ये ट्वेंटी है तो ये भी ट्वेंटी होना चाहिए, लेकिन एक पॉजिटिव का एक नेगेटिव का। क्लियर आया? और उनके बीच की अगर हम उस डिस्टेंस को किसी से भी किसी डिस्टेंस से सेपरेट कर देते हैं, अब डायपोल है तो इधर से किया तो मानो इसकी एक डिस्टेंस ये हुई, एक डिस्टेंस ये हुई, क्लियर है इतनी बात? तो हमने इसे क्या किया, डिस्टेंस टू ए, क्योंकि टू ए हम मान लेते हैं डायपोल है तो हमने डबल कर दिया इसका, इसका यूज भी मैं अभी, अभी आपको आगे बताऊंगी कि क्यों हम इसे टू ए यूज करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास क्या, इलेक्ट्रिक डायपोल। तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं तो ये हो जाएगा a pair of equal and opposite charges form a dipole. अब डायपोल तो होता है कि सिंपल क्या कि एक पेयर ले लिया इक्वल और अपोजिट चार्जेस का, उसको हमने क्या कह दिया, डायपोल बोल दिया, और एक डिस्टेंस से सेपरेट कर दिया किसी भी डिस्टेंस से, ठीक है। और अगर हम इसी में ही डायपोल मोमेंट कह दें, अगर हम यहीं पर डायपोल मोमेंट कह दें इसे, अगर हम डायपोल मोमेंट कह दें तो ये क्या हो जाएगा, डायपोल तो आपको समझ में आया इलेक्ट्रिक डायपोल क्या होता है। अब डायपोल मोमेंट की बात करें तो ये हमें स्ट्रेंथ बताता है कि इसकी कितनी स्ट्रेंथ है। अब ये हमारे पास डायपोल है, ये पता चल गया एक इक्वल, मतलब इक्वल और अपोजिट चार्जेस का है, ठीक है, एक किसी डिस्टेंस से सेपरेट किया हुआ है। अब डायपोल मोमेंट बताएगा इसकी स्ट्रेंथ, क्या बताएगा वो, इलेक्ट्रिक डायपोल की कितनी स्ट्रेंथ है, वो कितना उसे अट्रैक्ट कर सकता है, कितना उसे रिपेल कर सकता है, उसकी जो स्ट्रेंथ होती है, कितना उसका मैग्नीट्यूड है, कितने टाइम्स उसकी सेपरेशन के कितने टाइम्स है, तो ये सब होता है डायपोल मोमेंट, ठीक है। डायपोल मोमेंट का एक फॉर्मूला होता है, और डायपोल मोमेंट को पहले मैं लिख देती हूँ कि हम इसी डायपोल मोमेंट को डिनोट करते हैं पी से। किससे डिनोट करते हैं? पी से, और it is a vector quantity. तो डायपोल मोमेंट होता है प्रोडक्ट ऑफ चार्ज, कोई भी इन दोनों में से कोई भी चार्ज, और वो अपने डिस्टेंस से हमने उसे सेपरेट कर दिया उसके डिस्टेंस से, तो उसको हम बोलेंगे क्या? डायपोल मोमेंट। ये बताएगा उसकी स्ट्रेंथ। कि एक बात बताओ, अगर ये बहुत पास पास है और इसकी डिस्टेंस यहाँ पे मानो कि टेन है सिर्फ इन दोनों के बीच में, इसकी स्ट्रेंथ क्या होगी? और अगर हम इसी को फिफ्टी के बीच में कर दें, फिफ्टी कर दें उसकी डिस्टेंस, तो उसकी स्ट्रेंथ बताता है, और इसी को हम क्या बोलते हैं? Dipole moment. And it is P is equals to Q into two A, where Q is either charge, कोई सा भी चार्ज, साइन की तो अलग है, इक्वल तो हैं दोनों। तो ये होता है हमारे पास डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला। क्लियर है इतनी बात? और जो इसकी यूनिट होती है, यूनिट आप, आप खुद ही बताएँगे क्यू की यूनिट कितनी होती है, कुलाम, और ए, ए का मतलब है डिस्टेंस, डिस्टेंस किसमें मेजर करते हैं हम, मीटर में, तो हो जाएगी कुलाम मीटर, पर नहीं आएगा, कुलाम मीटर आएगा। तो ये हो गई इसकी यूनिट। क्लियर इतनी बात? ठीक है, आगे समझ में? ठीक है, अब हम नेक्स्ट हमारा टॉपिक है electric field at an axial point of a dipole. अब सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये है कि एक्सियल पॉइंट, डायपोल के एक्सियल पॉइंट पे अगर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी हो, है ना, कि डायपोल हम किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं, हम एक्सियल पॉइंट पे निकाल सकते हैं, हम, अ, इक्वेटोरियल पे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमें डायपोल निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है एक्सियल पॉइंट पे, क्लियर। तो हमने ये जो आपको येलो कलर से दिखाई दे रहा है, ये है हमारे पास डायपोल, इसका चार्ज प्लस क्यू और माइनस क्यू है, ठीक है, और किसी एक डिस्टेंस से हमने सेपरेट कर दिया, ये हो गया डायपोल। क्लियर हुई इतनी बात? अब एक चार्ज पॉजिटिव एक नेगेटिव। हमारा अब जो मेन है, जो हमें मेन करना है वो क्या है, सबसे पहले हमें निकालनी है इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड, उसने बोला है तो हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी होगी, ठीक है। तो एक बात बताओ, जब हम इस माइनस क्यू से, माइनस क्यू से पी पर हमें इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है, कहाँ निकालनी है, इस पी पर, कोई यहाँ पर टेस्ट चार्ज या कुछ भी रखा है, क्यू नॉट या कुछ भी, तो इस माइनस क्यू से इस पी पर निकालनी है। ये पॉजिटिव है, ये क्या है, नेगेटिव है, तो क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड किस साइड होगी, इस साइड होगी। क्या होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड इस साइड, तो मतलब कि इलेक्ट्रिक फील्ड माइनस क्यू होगी, ठीक है। आगे बात समझ में। अब इस क्यू से इस पी पर ही निकालनी है तो वो जाएगी आगे की तरफ, ये हो गई electric field at plus Q. ये कैसे हुआ अभी आपको समझ में आ जाएगा अगर आप ये पूरा बेस खत्म कर दें, ठीक है। हमने अब इसके इन दोनों को भी किसी ना किसी डिस्टेंस से कवर अप करना है, ठीक है। अब एक बात बताओ, हमें क्या करना है कि माइन प्लस क्यू से हमें एक इस पे क्या है टेस्ट चार्ज, जो जैसे हमने इसमें पढ़ा था, तो ये क्या हुआ, टेस्ट चार्ज हुआ इस प्लस क्यू पे, यहाँ पर। तो यहाँ पर एक पहले से टेस्ट चार्ज पॉजिटिव चार्ज ही होता है, क्योंकि जो हमारी डेफिनेशन थी उसी में लिखा है यूनिट पॉजिटिव चार्ज प्लेस किया हुआ है। That means कि यहाँ पर क्या है, कोई प्लस चार्ज रखा हुआ है। अब ये क्या है, माइनस क्यू, अब माइनस क्यू और ये है प्लस, तो क्या करेगा, एक दूसरे अपनी तरफ ये अट्रैक्ट करेगा। क्लियर हुई इतनी बात? ऐसे अगर हम प्लस क्यू को लेंगे तो ये क्या करेगा, इसे रिपेल करेगा, ये हो गया प्लस क्यू। इतनी बात आ गई समझ में, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शंस आ गई समझ में, ठीक है, I hope आ गई होंगी। अब उसके बाद अगर हम इसे डिस्टेंस को लें तो ये डिस्टेंस हमारे पास है ए, ये टू ओ है, ये है इसका मिड पॉइंट और ये डिस्टेंस हो गई इसकी ए। इतनी बात आई समझ में, ठीक है। और हमने इस ओ पॉइंट से, इस ओ पॉइंट से हमने इस पी पॉइंट तक डिस्टेंस मान ली है आर। क्लियर है इतना, इतना पॉइंट आया समझ में। अब हम निकालेंगे सबसे पहले क्या, electric field due to charge minus Q. हमने क्या किया, सबसे पहले माइनस क्यू चार्ज से हमने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली है, कहां पर, एट पॉइंट पी। वो कितनी हो जाएगी वो हमें देखना है। E minus Q is equal to, minus Q से निकाल रहे हैं, ठीक है, कितनी है चार्ज, कितना हमारे पास, फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला था E is equals to Q over four pi epsilon naught R square. This is our formula, हमें इसमें पुट करना है। तो चार्ज हमें सिर्फ एक लेना माइनस क्यू, अब चार्ज माइनस का है तो हमने माइनस का लिया, अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन नॉट। अब देखो बात आती है आर स्क्वायर की। आर स्क्वायर की बात का मतलब यहाँ पर जो आर से है डिस्टेंस, ये कितनी है डिस्टेंस यहाँ से, और हमें लेनी है पी तक, ठीक है। इतनी डिस्टेंस कितनी है आर और इतनी डिस्टेंस कितनी है ए, ठीक है, और ये भी डिस्टेंस कितनी है हमारे पास ए। क्लियर। तो हम अब अगर इसकी डिस्टेंस को देखेंगे, अभी हम बताते हैं, तो यहां से लेकर यहां तक जो हमारी डिस्टेंस हुई है वो हो गई कितनी टोटल, आप खुद देखो कितनी हो जाएगी, आर प्लस ए। क्लियर इतनी बात, कितनी हो जाएगी R plus A. Clear, sorry यहां से नहीं देखनी है, मिड पॉइंट मतलब यहां से देखनी है। ये यहां से आर हो गई, ठीक है, आर कहां से कहां तक हुई है हमारे पास, ओ से पी तक, तो ये डिस्टेंस आर प्लस ए हो गई, ठीक है। हमने इसे टू ए ना कुछ लेकर हमने इसे क्या किया, यहां से डिस्टेंस ली है ए और इधर हो गई कंप्लीट are, तो डिस्टेंस हो गई आर प्लस ए, तो हम इसे लिखेंगे आर प्लस ए का होल स्क्वायर, आर स्क्वायर थी तो आर प्लस ए का होल स्क्वायर, और ये हो गई हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट, और डायरेक्शन हमने इसकी आपको बता दी है। क्लियर। अब हमारा जो दूसरा है, अब हम निकालेंगे electric field at point P due to charge plus Q. अब हमें देखना है प्लस क्यू से, बहुत ध्यान से देखना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये दोनों जो स्टेप्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो आपको समझने भी चाहिए। अब देखो हमें डिस्टेंस देखनी है सबसे पहले, ये हो गई आर प्लस ए, अब प्लस क्यू से देखो सिर्फ, ठीक है। हम मेजर करते हैं कहाँ से, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से मेजर करेंगे और ये कितनी है, प्लस क्यू से देनी है। ये टोटल थी आर, इतनी थी ए, तो ये वाली कितनी बचेगी, आर माइनस ए। आगे इतनी समझ में, क्यू से पी तक की डिस्टेंस कितनी है, आर माइनस ए। ये दोनों स्टेप आपको समझ में आए कि ये आर प्लस ए और आर माइनस ए कैसे आई है? I hope समझ में आए हैं। और आपको एक बार और मैं बता देती हूँ जिससे कि आपको और रिविजन हो जाए, कि आपको समझ में आ जाए। हमने इस डायपोल को टू पार्ट्स में डिवाइड किया, ए ए, क्लियर। हमने इस सेंटर पॉइंट से, डायपोल के सेंटर पॉइंट से हमने क्या किया, इस डिस्टेंस लेट किया आर। जब हमने इधर ली, मतलब माइनस क्यू की तरफ से जितनी भी डिस्टेंस हो उसे प्लस करो तो ए प्लस आर हो गई, और सिर्फ क्यू से पी तक की डिस्टेंस हो गई R minus A. That's why it becomes electric field जो हमारे पास प्लस क्यू से आएगी वो आ जाएगी plus Q upon four pi epsilon naught R minus A का whole square, that is equation two. Clear हो गया, ठीक है। अब आगे आपको समझ में, इसकी भी मैंने आपको डायरेक्शन बता दी है, ठीक है। अब ई एक्सियल आपको टोटल क्या कहता है कि आप इन दोनों को प्लस कर दें। क्या कहता है कि आप इन दोनों को उठाएँ और इन दोनों को प्लस कर दें। अब बहुत से लोग तो सोच रहे होंगे कि दोनों कैंसिल होके <laughs> जीरो हो गया, बट नहीं, ऐसा नहीं होना है। अब देखेंगे कैसे नहीं जीरो होगा ये। अब हम यहाँ पर एक फॉर्मूला लिखेंगे कि ई एक्सियल हमसे कहता है कि ई माइनस क्यू और ई प्लस क्यू, ठीक है। अब इन दोनों को हमें सिर्फ क्या करना है, वैल्यूज पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं। अब एक बात तो हम एक, एक शॉर्टकट मारते हैं, वो ये है कि Q upon four pi epsilon naught क्या है, दोनों में कॉमन है। चलो मैं पहले लिख ही लेती हूँ, minus Q upon four pi epsilon naught, एक स्टेप बढ़ेगा बट कोई नहीं, जहाँ इतना पढ़ा रहे हैं वहाँ एक स्टेप लिखने में कुछ नहीं जा रहा है। ये हो गया मेरे पास, ये, ये हमारी दोनों इक्वेशंस थी, ठीक है। अब जो कॉमन आ रहा है उसे कॉमन निकालो। एक तो हमारे पास क्यू कॉमन है और एक हमारे पास है four pi epsilon naught common. Clear इतनी बात। अंदर क्या बचता है, जो हमारे पास अंदर बचता है वो ये बचता है minus one upon R plus A square और plus one upon R minus A square. Clear है इतना, ये हमारे पास बचता है। तो मैं काम करते हैं, कुछ नहीं, बस इसे इधर ले आते हैं, इसे इधर लिख देते हैं। मीन्स टू से क्या हम इसे ऐसे लिख सकते हैं? तो ये इधर मतलब मीन्स टू से मैंने इसे इधर शिफ्ट कर दिया, इसे इधर, जिससे कि आपको कोई चेंज ना फील हो। क्लियर? ये हो गया माइनस और ये हो गया प्लस। ठीक है, ये स्टेप में हमने कुछ एक्स्ट्रा नहीं किया है, बस इसको साइज को इसे इधर रख दिया है इधर। क्लियर? अब हम लेंगे यहाँ पर एलसीएम, और एलसीएम आ जाएगा हमारे पास, क्या दे रखा है, आर माइनस ए स्क्वायर, और इधर है हमारे पास आर प्लस ए स्क्वायर। ठीक है, अब आप इसे लिखो आर माइनस ए स्क्वायर, इधर बचेगा R plus A square minus R minus A square. ये स्टेप आगे समझ में? ठीक है, इतना कुछ नहीं था, बहुत इजी स्टेप है। आप एक बात देखो, अगर मैं इसे यहाँ से स्क्वायर हटा के अगर मैं इस टोटल को स्क्वायर ही कर दूं तो आपने एक, एक वो पढ़ा होगा formula A square minus B square is equals to A minus B और ए प्लस बी। तो आपको दिख रहा होगा ए माइनस बी और ए प्लस बी यहीं पर आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, आगे इतनी बात समझ में। और यहाँ पर जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो चलो मैं next step is equals to Q upon four pi epsilon naught, क्या दे रखा है पहले, प्लस का है। ठीक है, तो R square plus A square plus two A R minus R square minus A square plus two A R upon R square minus A square का होल स्क्वायर। ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। कुछ नहीं किया, इसको फॉर्मूले को ओपन किया है, इसको फॉर्मूले को ओपन किया और इसका फॉर्मूला बनाया है, तो that's why ये हमारे पास आ गया। ये दोनों कैंसिल हो गए, कैंसिल कर दिया। अभी ये बचा हमारे पास Q into two A R over four pi epsilon naught और R square minus A square का होल स्क्वायर। अब इसमें हमारे पास दो चीजें देखनी है। जो हमने डायपोल मोमेंट का फॉर्मूला पढ़ा था वो ये होता है कि P is equals to Q into two A, ये मैंने आपको जस्ट अभी बताया है। तो आप अगर यहाँ पे देखेंगे एक चीज कि Q into two A हमें यहाँ पे भी मिल रहा है, तो क्या इसकी जगह मैं P put कर सकती हूँ? ऑफ कोर्स I will. और दूसरी चीज जब हम ये लेंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास P into R over four pi epsilon naught R square minus A square का होल स्क्वायर। क्लियर हुई इतनी बात? ठीक है, ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। सॉरी, यहाँ पे फोर ए आर हो जाएगा, ये two A R two A R four A R हो जाएगा, जिस वजह से ये हम टू बाहर निकालेंगे तो ये यहाँ पर फोर ऑलरेडी बचेगा। ठीक है, तो ये हो गया टू पी आर। ठीक है, अगर हम डिस्टेंस को, अगर हम ऐसा माने कि आर बहुत ज्यादा बड़ा है ए से, मीन्स टू से ये डायपोल थोड़ा सा छोटा है, अगर हम माने ये डायपोल इतना और हमें निकालनी यहाँ पर है, तो इसकी कोई वैल्यू रहेगी नहीं। जब इसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी तो हम ऐसा मान सकते हैं कि निग्लेक्ट कर दिया हमने एक और आर को ही छोड़ दिया, तो ये हो जाएगी मेरे पास two P R upon four pi epsilon naught R की पावर फोर। जब इस आर से कैंसिल होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमारी एक्सियल की आ जाएगी फाइनल वाली, वो होगी two P upon four pi epsilon naught R cube.
ठीक है, and this is our equation. Last वाली जो हमारी इक्वेशन है ये वो है जो एक्सियल फील्ड में होती है। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, आगे समझ में। अब हम करते हैं next electric field at an equatorial point. अगर आपको एक्सियल की आ गई है तो इतनी मुश्किल नहीं है, इक्वेटोरियल की भी बहुत ही ज़्यादा इजी है इसमें भी। बस मैं एक चीज़ का ध्यान देना है, वो क्या है, ये हमारे पास डाइपोल है ए ए, तो ये हम डाइपोल लिख सकते हैं। क्लियर। इस बार जो हमें पॉइंट पी पर निकालना है, तो पी पर निकालने के लिए जो हमें रेडियस लेनी है वो आर, मतलब डिस्टेंस, वो ये ले ली। सेंटर से हमेशा डिस्टेंस लेते हैं। आप ये कह रहे होंगे ना कि हमने यहाँ पे डिस्टेंस कैसे ली है, distance always be kept from the centre. Clear है इतनी बात? ठीक है, तो सेंटर से हमने ओ से पी तक की डिस्टेंस ली है आर। आगे समझ में? I know थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कि बहुत लेंदी होता जा रहा है लेक्चर, बट रिविजन is, जितना जल्दी हो सके उतना कंप्लीट करो। मैं तो यही सोच रही हूँ कि मैं एक या दो वीडियोस में एक एक चैप्टर कंप्लीट करूँ, दो से तीन वीडियोस में, बट थोड़ा सा फिर भी थोड़ा कोई बात नहीं, एक दिन एक्स्ट्रा ले लें हम, डजेंट मैटर, बट हमें क्लियर होना चाहिए एक एक पॉइंट जो भी हमें लिखना है। ठीक है, चलो खैर अब आगे की बात है। ये ए है, ये आर है, बाय पाइथागोरस थ्योरम ये हो जाएगा R square plus A square का root, R square plus A square का रूट। और कैसे अभी हम आपको बता देते हैं थोड़ा सा। पाइथागोरस थ्योरम कहती है कि हाइपोटेन्यूज का square is equals to P square plus B square, that's why perpendicular है आर और बेस है हमारे पास ए। ठीक है, तो H is equals to root R square plus A square जो हमने यहाँ पर लिखा है। ठीक है, तो ये मैंने आपको फिर भी करके बता दिया, वैसे तो आपको पता ही होगा। अब नेक्स्ट, अब हम बात करते हैं माइनस क्यू से, अब इस पर अगर जाएगी, ये क्या है, टेस्ट के लिए पॉजिटिव चार्ज है, तो क्या हो जाएगी इधर की तरफ। बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से, क्योंकि इनकी डायरेक्शन ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये हो गया मेरे पास ई माइनस क्यू। क्लियर। अब प्लस क्यू है, प्लस क्यू है, किधर जाएगी, इधर की तरफ, रिपेल करेगा क्योंकि इसे, और ये हो गई मेरे पास ई प्लस क्यू। क्लियर इतनी बात। अब मैंने आपको बता रखी है कि अगर कोई चीज वेक्टर में है और वो ऐसे ऐसे जा रही है वेक्टर में, तो इनका जो रिजल्टेंट वेक्टर होता है वो बीच में होता है, तो इसीलिए जो इनका रिजल्टेंट वेक्टर होगा वो ये होगा बीच में ई इक्वेटोरियल, इक्वाल, ओ सॉरी हाँ इक्वेटोरियल, ये होगा ई क्यू इक्वेटोरियल वाला। क्लियर इतनी बात। और ये जिस एंगल पे किसी ना किसी एंगल पे भी इंक्लाइन करेंगी और वो एंगल हो गया हमारा थीटा। अब ये कैसे करना है अब हम उसे देखते हैं। डायरेक्शन मैंने आपको पहले बता दी है, अब बस डायरेक्ट हमें क्या करना है, वैल्यूज निकालने हैं। तो सबसे पहले हम निकालेंगे electric field at point P due to माइनस क्यू। तो फॉर्मूला हमारे पास वही जो पुराने वाला है उसी को ही हमें यूज करना है माइनस क्यू के लिए भी, वही वाला, वो है one upon four pi epsilon naught minus Q upon, अब जो डिस्टेंस है वो क्या है, ये है root R square plus A square. Clear हुई इतनी बात? डिस्टेंस क्या है अब, root R square plus A square, तो ये हो जाएगा रूट और इसका स्क्वायर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसके स्क्वायर से इसे कैंसिल आउट कर देंगे, तो ये बचेगा हमारे पास सिंगल ये, और ये हो गई हमारी इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। आ गई इतनी बात समझ में। अब नेक्स्ट थिंग, अब हम निकालेंगे electric field at point P due to minus Q, sorry plus Q, minus तो हो गया, ठीक है। अब हम माइनस प्लस क्यू से निकालते हैं तो वो भी हमारी कुछ इस तरीके से ही आएगी, one upon four pi epsilon naught plus Q upon R square plus A square का वही, क्योंकि इसमें डिस्टेंस वही है, सेम है, डिस्टेंस क्या है हमारे पास, सेम है, तो फिर वही रूट लगेगा, रूट हटने के बाद उसका स्क्वायर हो जाएगा, फिर रूट लगेगा, फिर ये कैंसिल हो जाएँगे दोनों स्क्वायर से, तो हमारे पास ये इक्वेशन बचेगी और ये हो गया हमारे पास इक्वेशन सेकेंड। तो आप इस चीज में क्या चीज नोटिस कर रहे हैं, ये आप नोटिस ये कर रहे होंगे कि ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं। तो जब इनके मैग्नीट्यूड इक्वल हो गए और अगर हम अब इन्हें प्लस करने लगे, मीन्स टू से E minus Q, E plus Q दोनों इक्वल हो गए, लेकिन ये हमारे जो हैं ये प्लस ऐसे नहीं होंगे। मैंने आपको बताया ना भाई VECTOR एडिशन होगा इसमें, इसमें क्या होगा, VECTOR एडिशन। अगर हम चाहते तो इन्हें दोनों को कैंसिल आउट कर दें, नहीं होते हैं बिकॉज ऑफ VECTOR एडिशन, ठीक है। तो जो इसका रिजल्टेंट होगा वो इन दोनों का सम इसका रिजल्टेंट होगा, कैसे होगा अब ये देखते हैं। किसी एंगल पर थीटा पर ये इंक्लाइन करी है, तो जो मेन है, बहुत मेन स्टेप और एक इंपॉर्टेंट स्टेप, ठीक है, जहाँ मैं स्टार बना दूँ that means it is important. तो ये कहता है कि ई इक्वेटोरियल जो हमारा इक्वल है वो है minus E Q cos theta के, ठीक है, minus E Q cos theta के, because it is in reverse direction. अगर ये इस डायरेक्शन में होती तो पॉजिटिव होती, लेफ्ट में ये हमारे पास ओरिजिन है, ये लेफ्ट में है तो क्या होगी, नेगेटिव। क्लियर है। और माइनस ही ये हो जाएगी ई क्यू कॉस थीटा। ये स्टेप समझ में आया, आई होप समझ में आना चाहिए, क्योंकि कुछ नहीं है, हम इसमें सिर्फ क्या करना है, हमने इंक्लिनेशन लेना है, एंगल किसी थीटा पर बना है, दो VECTOR का एडिशन तीसरे वाले के इक्वल होता है उसके रिजल्टेंट के, कल बहुत अच्छे से बताया था, आज इसे हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। जिसने कल वाली वीडियो नहीं देखी है उसे वो प्लीज जाकर देखें, उसके बाद ये पढ़ें तो आपको एक सीक्वेंस में सारी, अ, आपको समझ में आ जाएगा, एक सीक्वेंस में आप स्टडी कर पाएँगे। ये स्टेप आ गया समझ में, बिकॉज ये लेफ्ट साइड है तो इसीलिए हमने दोनों में माइनस रखा है, अदरवाइज ये प्लस होता, ठीक है। अब हम इस माइनस साइन को अगर कॉमन ले लें तो ये यहाँ पर प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब ये कॉस थीटा क्यों आया, क्योंकि ये इंक्लाइन एंगल है, क्लियर इतनी बात? ठीक है, तो क्या अब ये दोनों इक्वल आई हैं? ये क्या है, दोनों इक्वल हैं, तो हम क्या करेंगे, इसे हम एक साथ ना लेके हम ये कह सकते हैं कि ठीक है, क्या मैं इन दोनों को ऐसे नहीं लिख सकती कि E माइनस क्यू को ही मैंने E प्लस क्यू के बराबर रख लिया, तो मैं इसे two E minus Q cos theta कर सकती हूँ, ऑफ कोर्स, क्योंकि अगर मैंने यहाँ पे वैल्यूज रख दी तो आई हंड्रेड परसेंट श्योर कि वो कैंसिल हो जाएंगी, लेकिन हमें कैंसिल अब इसलिए नहीं करना है बिकॉज हमारे पास अब कॉस थीटा एंगल में दे रखा है, ठीक है, और हमें इसकी वैल्यू चाहिए इक्वेटोरियल की, ठीक है। आगे समझ में, अब इसकी वैल्यू पुट कर दो। वैल्यू क्या थी हमारे पास, माइनस ई क्यू की, किसी की भी रख दें तो ये हो जाएगी मेरे पास one upon four pi epsilon naught, ठीक है। और हमें क्या रखनी है, मैग्नीट्यूड में रखनी है। अब ये जो वैल्यूज आई है हमारी मैग्नीट्यूड में है, तो दैट्स वाई यहाँ पे माइनस क्यू नहीं आएगा, ठीक है। आगे आपको समझ में कि माइनस क्यू क्यों नहीं आया, बिकॉज हमने यहाँ पर क्या है, वेक्टर नहीं है ना इधर, हम वेक्टर से एडिशन कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, ये इनके मैग्नीट्यूड है। अगर यहाँ माइनस का साइन आता तो फिर इसलिए यहाँ पे माइनस नहीं आया है, ठीक है। इसी वजह से ये दोनों ऐड हुई है, कैंसिल नहीं हुई है। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। क्योंकि अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो मतलब इसकी भी वैल्यू यही, इसकी भी, दोनों की इक्वल वैल्यूज हैं बिना साइन के, ठीक है। ये दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। क्लियर इतनी बात। तो इसलिए अब आती बात कॉस थीटा की। आपने मैथ्स में टेंथ क्लास में मैथ्स में पढ़ा होगा कॉस थीटा, ठीक है। क्या पढ़ा है आपने टेंथ क्लास मैथ्स में, कॉस थीटा। कॉस थीटा होता है हमारे पास बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अगर हम इसमें देखें तो हमारे पास क्या बेस है और क्या हाइपोटेन्यूज है। अगर हम इसमें देखें तो क्या हमें पता चल रहा है कि बेस क्या हमारे पास, बेस है हमारे पास ए और हाइपोटेन्यूज कितनी है, R square plus A square root. ये स्टेप आगे समझ, ये स्टेप आया समझ में, क्या हुआ ये, ये कुछ नहीं हुआ है, कॉस थीटा की वैल्यू है A upon root R square plus A square, because वो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है और हम ये 90 डिग्री का एंगल जिससे हमने अभी पाइथागोरस से निकाला है उसी बेसिस पे हमने इसे कॉस थीटा की वैल्यू भी निकाली है, ठीक है। आगे आपको इतनी बात समझ, तो हम यहाँ पर कॉस थीटा की जगह रख देंगे क्या, हम रखेंगे A upon root A square plus R square. Clear इतनी बात। अब एक बात तो ये हो गई हमारे पास एक और ये हुआ है दूसरा, तो ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी minus two Q into A over four pi epsilon naught R square plus A square. अब पावर कितनी हो गई, यहाँ पर पावर कितनी है वन, यहाँ पर पावर कितनी है हाफ, तो जब वन और हाफ पावर को हम प्लस करेंगे तो हो जाएगी थ्री बाई टू। क्लियर हो इतनी बात, ठीक है, इतना आगे समझ में। अब उसके बाद अब डायपोल मोमेंट हमने पढ़ा है P is equals to Q into two A, सॉरी क्यू पे नहीं आएगा, ये ए पे आएगा। P is equals to Q into two A पढ़ा है आपको कहीं कहीं अब बहुत ध्यान से देखिए तो आपको दिख रहा होगा कि two A into Q means to say मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ कि टू ए इंटू क्यू, तो that means ये हो गया मेरे पास minus P upon four pi epsilon naught. अब ये वाली बात, अब मैंने आपसे क्या कहा था, जब मैंने उस वाले केस में देखा था, इस वाले में एक्सियल में पढ़ा था, तो आर स्क्वायर को बहुत, आर को हमने बहुत ज़्यादा माना एज कंपेयर टू ए, मतलब हमने माना कि ये बहुत छोटा है और हमारा जो पी पॉइंट है वो काफ़ी दूर है, क्लियर। तो हमने क्या किया, आर को बहुत बड़ा मान लिया ए से, इस तरीके से बड़ा मान लिया कि मानो ये आर हमारे पास 2000 है और ए हमारे पास सिर्फ पॉइंट वन है और हम इस पॉइंट वन को प्लस करें ना करें कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। जब हम इस आर को बहुत बड़ा मान लेंगे ए से, तो ये हो जाएगा मेरे पास आर स्क्वायर, ये हो जाएगा यहाँ पर आर स्क्वायर क्योंकि ए को हमने निग्लेक्ट कर दिया, इंटू थ्री बाई टू। अब टू से टू कैंसिल, कितना बचा आर थ्री, तो ये हो गई मेरे पास ई इक्वेटोरियल, ठीक है। इतनी बात आगे समझ में, ये मेरे पास फाइनल क्या हुई है, ई इक्वेटोरियल। अब ई एक्सियल कितनी आई थी, two P upon four pi epsilon naught R cube, और जो मेरे पास इक्वेटोरियल आई है वो आई है minus P upon four pi epsilon naught R cube. अब हम इनके बीच में क्या करते हैं, एक रिलेशन या फिर हम कह सकते हैं कंपैरिजन, हम कह सकते हैं एक रिलेशन है इन दोनों में, एक्सियल और इक्वेटोरियल में। वो ये है कि पहले हम ई एक्सियल की वैल्यू रखेंगे, वो आया हमारे पास one upon four pi epsilon naught two P upon R cube, और जो ई इक्वेटोरियल आई है वो आई है one upon four pi epsilon naught minus के पी अपॉन आर क्यूब। जब हम वैल्यू लगाते हैं माइनस सिर्फ इसकी डायरेक्शन को शो करता है, अदरवाइज माइनस की हम यहाँ पर वो मैग्नीट्यूड में हम नहीं लेते हैं। क्लियर इतनी बात? हमने यहाँ पर अगर वेक्टर लेते तो यहाँ पे माइनस साइन लिखना होता। अब आप इस चीज़ को देख रहे होंगे, अब इतने पोर्शन की इतने पार्ट की वैल्यू को उठाकर हम इसमें रख देंगे तो ये हो जाएगा मेरे पास E axial is equals to two into E equatorial. Clear? ये हमारे पास इन दोनों के बीच में क्या आती है, रिलेशनशिप आती है, ठीक है। अब, अब हमारा एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, torque on a dipole in a uniform electric field, very important, और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो बहुत ही ज़्यादा है। अब हमने टॉर्क वाले में क्या करना है, सबसे पहली बात तो टॉर्क होता क्या है, आपको ये बात मैं छोटे से साफ-साफ शब्दों में हम आपको बता देते हैं कि अगर कोई हमारे पास एक चीज़ फिक्स है और हमारे पास कोई दूसरी चीज़ है और हम उसे ऐसे इस तरीके से मतलब ट्विस्ट कर रहे हैं अंदर बाहर अंदर बाहर कि इस पर कोई इफेक्ट ही ना पड़ रहा है, किसी एंगल पर हम इसे ट्विस्ट कर रहे हैं अंदर बाहर और इस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, स्टेशनरी है, तो इसे हम टॉर्क कहते हैं। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है जो हम गेट को अपने को बंद करते हैं, क्लोज करते हैं, खोलते हैं डोर को, ठीक है, जो हमारे घरों में डोर हैं उन्हें हम बंद करते खोलते हैं तो एक तरीके से वो उस डोर पे जो लग रहा है वो टॉर्क लग रही है। ठीक है, तो मैंने आपको एक छोटी छोटी सी बातों में एक छोटा सा टॉपिक टॉर्क बता दिया कि एक्चुअल में क्या होता है। अब इसके इस डायपोल पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, सबसे पहले हम ये देख लेते हैं। ठीक है, तो जैसे कि हमने आपको डायग्राम में दिखा रखा है, तो इलेक्ट्रिक डायपोल के पास वही अपने चार्जेस हैं, प्लस क्यू माइनस क्यू। ठीक है, इसके डायपोल की लेंथ भी दे दी हमने टू ए। ठीक है, एक हमने यहाँ पे ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, हमने इसमें रख दिया इसको, ये जो लाइंस आपको दिखाई दे रही है ये क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड, और हमने इसमें से रख दिया। क्लियर, क्लियर हुई इतनी बात? ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमें डायपोल मोमेंट भी पता है, क्या होता है, P is equals to Q into two A, हमें डायपोल मोमेंट भी पता है। अब हमें निकालना है कि टॉर्क डायपोल पर क्या लगेगा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में। अब देखेंगे, और एक जादू है, जादू क्या जादू है, माइनस क्यू इस प्लस क्यू पर जो आ, क्या कहते हैं फोर्स लगाएगा, जो फोर्स लगाएगा वो क्या होगी, वो होगी क्यू ई, वो इधर को लगेगी। क्लियर इतनी बात? अब प्लस क्यू माइनस क्यू पे जो फोर्स लगाएगा वो भी क्यू ई लगाएगा और वो लगेगी इधर। ठीक है, आपको दिखाई दे रहा होगा इलेक्ट्रिक फील्ड भी इधर है। ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड के रिवर्स है, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी। तो कैंसिल होने के बाद मीन्स टू से सिंपल ये है कि फो, फोर्स, ये जो मैंने क्यू ई लिखा है वो ऐसे लिखा है कि force on charge, on charge कितने, force on charge plus Q, जो प्लस क्यू पर चार्ज पर जो फोर्स लग रही है वो लगेगी F is equals to plus Q E. और ये हमने कहाँ से लिया है, ये हमने वहां से लिया है जो हम पीछे पढ़ के आए हैं, E is equals to F upon Q से। ठीक है, अब फोर्स ऑन चार्ज अगर मैं कहूँ माइनस क्यू पे कितनी लगेगी, तो F is equals to minus Q E. ठीक है, इतनी बात आगे, इतनी बात समझ में। अब जब ये इस तरीके से लग रही है, अगर मैं टोटल फोर्स की बात करूं, टोटल फोर्स तो उस पर जीरो लग रही है। ठीक है, टोटल फोर्स क्या हुई, जीरो हो गई। तो इसी वजह से हम इसमें टॉर्क देखनी है। फोर्स तो क्या हो गई, जीरो हो गई, फोर्स जितनी टोटल इस पे लगी है वो जीरो हो गई। तो जो नेट ट्रांसलेटिंग फोर्स होगी डायपोल पर वो जीरो हुई, लेकिन एक्चुअल में इक्वल और अपोजिट चार्जेस क्या कर रहे हैं, ये टॉर्क एग्जर्ट करेंगे। जैसे ही फोर्स लगेगी इधर ये इधर, तो वो जो मैंने अभी आपको गेट का क्लोज और ओपन वाला जो बताया है ना, ये बिल्कुल उस तरीके से एक्ट करना स्टार्ट कर देगा। फोर्स टोटल जीरो लग रही है, जब हम अपने मतलब गेट को भी बंद करते हैं खोलते हैं तो फोर्स तो उस पर जीरो लगती है क्योंकि वो इक्वेट कर देती है, जितना वो बंद होता है उतना हम उसे खोल के इक्वेट करते हैं, लेकिन एक्चुअल में तो स्टैंड करती है ना, तो उस पर लगती है टॉर्क, उस पर फोर्स ना लगकर क्या लगती है उस पर, टॉर्क। ठीक है, अब इस टॉर्क में हमेशा एक किसी ना किसी एंगल पे जरूर लगेगी। ठीक है, हमने थीटा एंगल लिया, ये हमने इसे 90 डिग्री बना लिया। क्लियर है इतनी बात? इसकी डिस्टेंस कितनी हुई, टू ए। तो एक बात बताओ, अगर मैं यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर सबसे पहले तो जो भी इसमें हम वैल्यू रखेंगे हम सबसे पहले उसे देखते हैं। तो जो हमारे पास टॉर्क का फॉर्मूला होता है।
टॉर्क को हम डिनोट करते हैं एस से। तो जो हमारे पास टॉर्क का फॉर्मूला होता है वो होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। हमारे पास जो टॉर्क का फॉर्मूला होता है वो होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। तो फोर्स तो जो इस पे लगे इस पे लगे बात तो एक ही है, तो कोई सी भी एक फोर्स ले लेंगे। अब हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, तो हमने इसे इस फील्ड में इसे परपेंडिकुलरली मतलब डॉटेड लाइन से इसे रख लिया। रखने के बाद अब हमें ये पता होनी चाहिए ये क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब एक बात बताओ, अगर हमारे पास ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये लाइन हमें पता है, तो फॉर्मूला किस चीज का हुआ, ये क्या है हमारे पास परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेन्यूज, तो फॉर्मूला हुआ साइन थीटा का। क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। लेकिन परपेंडिकुलर हमें निकालना है, ठीक है, और परपेंडिकुलर निकाल, हाइपोटेन्यूज में पता है टू ए, तो क्या perpendicular two A sine theta नहीं आया? एग्जैक्टली, ये कितना आ गया, टू ए साइन थीटा, ठीक है। तो फोर्स कितनी है हमारे पास, क्यू इंटू ई, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी आई है, टू ए साइन थीटा, और ये क्या है हमारी टॉर्क है, ठीक है। तो torque is equals to Q into two A E sine theta. अब फिर से वही बात, P is equals to Q, sorry Q into two A, Q into two A, तो ये Q into two A हमारे पास जो होगा, हम इसकी जगह रख देंगे, इसकी जगह P, तो फॉर्मूला आ गया P E sine theta, that is torque. और टॉर्क हमारी मैक्सिमम कब होगी, जब हमारा साइन थीटा मैक्सिमम होगा, और साइन थीटा मैक्सिमम होता है वन, और थीटा की वैल्यू हो जाएगी मेरे पास पाई बाई टू। जब हम साइन थीटा को वन कर देंगे, टॉर्क हमारे पास मैक्सिमम हो जाएगी पी ई। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। जब हम क्या रखेंगे, मतलब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रखो तो हमारे पास टॉर्क कितनी आ जाएगी, पी ई आ जाएगी। क्लियर है इतना, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गई मैक्सिमम, तो ये हमारे पास मैक्सिमम होती है, और ये इसका हो गया आंसर। अब हम बात करते हैं इसकी यूनिट की। अब हम इसकी यूनिट की बात करते हैं तो नॉर्मली जो भी है फोर्स की कितनी होती है, न्यूटन, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस की कितनी हो जाएगी, मीटर। तो टॉर्क की भी जो यूनिट होगी वो कितनी होगी, न्यूटन मीटर, ठीक है। क्लियर है इतनी बात। तो बस आज की क्लास में इतना ही। आज हमने जितना भी है इलेक्ट्रिक डायपोल के बारे में पढ़ा है, डायपोल मोमेंट पढ़ा है, और इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ा था। अब जो भी इतनी ये सब चीज़ें मैंने आपको समझाई हैं, एक बार इसे रिविजन करो और थोड़ा सा और अपनी प्रैक्टिस को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करो। Thank you all of you, bye bye, take care. Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब।